नमस्कार ऐसे बीज में आपका स्वागत है आज हमारे से परम समाज सेवी हैं सुधीर भाशकर जी जो समाज की कारणें में बढ़ चड़का हिस्सा लेते हैं और कोई भी बहुजन मुवमेंट का कारणे होता है उसको बखुब भी बहुत अच्छे से निभात है सुधीर जी और सभी को मेरा करांतिगारी जैभीम नमो बुद्धास सुधीर जी काशीराम सहाब ने एक साइकल पर पूरे देश को जोड़ दिया था लेकिन आज पूरा जो समाज है धेर सारी गाड़ियां मुबाइल बहुत डिजिटल होने के बावजूद भी वो बहुजन मुमेंट तैयार नहीं हो पारा जो मानिवर्सरी काशीराम सहाब ने तैयार कर दिया था आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि जो धारा उस वक्त बहुजन समाज की बहुजन समाज के लोगों को एकत्र करने का कारी है जो पूजी ने साइकल चला चला के किया उस वक्त हमारा जो सोशल मी हमारी तक और गुजरात से लेके और असाम तक साइगल चला चला के लोगों को एकतर किया उनको समझाया और अपनी एक ताकत पैदा की राजनेतिक ताकत पैदा की जिसकी वज़े से आप देख रहे हैं हम बहुत सारे रोग जानते हैं कि उत्तर पर देश में जो भारत का सबस से कम नहीं है सोच के मामले में परशासन के मामले में हर मामले में वो अवल और खरी उतरी आपने बसपा सुप्रीमों की बात कही बसपा सुप्रीमों के जितने डिसिजन होते हैं लोग बहुत सरानिया बताते हैं लेकिन जो आजकल का माहौल चल रहा है और जो जिस तरीके स बस्पा के बारे बताया जारा है तो लोग क्या टूट रहे हैं जुड रहे हैं या बस्पा सुप्रीमों की बातों को फॉलो क्यों नहीं कर रहे हैं हाँ ये भी बिल्कुल अपने आप में के सत्य बात है कि आज कल बहुजा समाज पार्टी से लोग थोड़ा विमुख भी हो रहे हैं क्योंकि बहेंजे की कुछ नेतियां हमें भी ऐसा महसूस होता है कि कभी-कभी वो निर्णे सही नहीं ले पाती हैं और बहुत सारे कारे करता जो बुद्धी जी भी वर्ग भी है वो अक्सर उनसे रुष्ट हो जाता है और इसी वज़े से पार्टी का जनाधर भी कम हो रहा है और जोड़नी की जो नेति है जो कूट नेति है जो राजनीते में बहुत महतुपून इस्तान रखती है कूट नेति वो बहन मायावती के अंदर थोड़ा कम हमें दिखाई देती है क्योंकि कूट नेति ही वो नेति है जिससे हम राजनीते में सभलता प्राप्त कर सकते हैं और जादे से जादे लोगों को हम जोड़ सकते हैं और अपनी ताकत को मजबूत कर सकते हैं सुदिर जी आपने संपूर जीवन तो अपना बहुजन समाज के लिए लगा दिया लेकिन बसपा की सुप्रीम होई मायावती उन्होंने अपना पूरा जीवन 21 साल से शुरू करा और आज उनकी जो उम्र रही है वो सारा जीवन अपना उन्होंने बहुजन समाज के लोगों क नहीं होते हैं ऐसा महसूस हम भी करते हैं जिसकी वज़े से पार्टी का जनाधार भी कम हो रहा है वैसे बहन जी को यह समझना चाहिए कि यह पार्टी अकेले उनकी दम पे पार्टी नहीं चल रही है इसमें बहुजन समाज जो भारत का एक बहुत बड़ा समाज है वो जुड और किस तरह से पार्टी का जनादार बढ़ाया जाए इस बारे में विचार विमर्ज करना चाहिए जो बहन जी कभी इस तरह से नहीं करती हैं सुदीर जी आपने बहुजन समाज को बहुत सारा समय दिया है दिन रात लगे रहते हैं बुद्ध वियार की बात हो चाहिए बहुजन मुमेंट को मजबूत करने की बात हो आपके नजरिये से वो कौन से कारे होने चाहिए ताकि बसपा और बहुजन समाज मुमेंट बहुत वो जनजन के पास जाके जिस किसी व्यक्ति से एक बार बात कर लेते थे तो उनका वो मुरीद हो जाता था उनके पीछे पीछे चलता रहता था और उनकी हर बात को सर आँखों पर रखता था वो बात बहन जी को भी समझनी चाहिए क्योंकि बहन जी ने बहुत सारा समय साहब क कांशी राम के साथ में बिताया है हम भी जानते हैं कि 20-21 साल की उम्र से ही और आज लगवद 12-63 साल की तरेसर साल की यह जुनकी हो गई है तो उनको यह समझना चाहिए कि कांशी राम जी का वो कौन सा रास्ता था कौन सा कौन सा कौन सी ऐसी बाते थी उनके पास में वो सब ज रहे हैं सुधीर जी आपने बहुत सारा समय समाज को दिया है और निरंदर आप देते रहते हैं आज जितने भी लोग हैं वह सब मानेवर काशी राम सहाब बनना चाहते हैं लेकिन उनकी बात को फॉलो नहीं करते हैं इसका क्या विशेश कारण है एक्शली आज कल क्या एक फितरत होती है बहुत जादा करना कुछ नहीं लेकिन पाने की जो चाहत है वही उसको परिशान करती है और उसी वज़े से मैं समझता हूँ कि वो एक चाहत की वज़े से वो चाहत तो पूरी होती नहीं है मैं भी कुछ भी चाहूँ तो जरूरी नहीं कि वो मेरी चाहत पू दोयम दरजे का कार्य करता भी उनको नहीं समझा जाता है वो खड़े होते हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी उनके सामने से आते हैं वो हाथ जोड़ के खड़े रहते हैं लेकिन प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी बिल्कुल भी उनको तवज़ों नहीं देते लेकिन उसके बा इस तरह से सोचना चाहिए कि आखिरकार Behen Maayavati हमारे समाज की हमारे सबसे सबसे बड़ी आज की नेता है और हमें समान भी करना चाहिए और उनके बताय रास्ते पर चलना चाहिए और Behen जी को भी समझना चाहिए जो हमारा buddhi Jiwi वर गे है मारे समाज का और जो आम मत दाता है उससे जुड़ने के कौन से ऐसे तरीके हैं उन पर सड़क पे आना चाहिए घर घर जाना चाहिए जन संपर्क बढ़ाना चाहिए यही वो कला है जिससे हम वो जादा से जादा लोगों को परभावित कर सकेंगी और जादा से जादा लोगो इसकी सबसे बड़ी जो वज़ा है वो ब्राह्मन वाद का जो दिया हुआ जाती वाद है जाती वाद की जो समस्या है उसकी वज़े से इसारी समझें खड़ी हो रखे हैं क्योंकि हर आदमी अपने आप में सुपीरियर समझता है यादव समझता है मैं स्रेष्ट हूँ कुर्मी समझता है मैं स्रेष्ट हूँ गूजर समझता है मैं स्रेष्ट हूँ और जाटव चमार है वो समझता है मैं स्रेष्ट हूँ इसी वज़े से वो स्रेष्टा के चक्कर मे एक मंच पर आने में कत्राते हैं और यही सबसे बड़ी वज़ा है कि 85% होने के बावजूद भी सारे लोग एकत्र नहीं हो पाते हैं और ब्रहामनवाज हर बार हमें जहांसा दे के अपनी सरकार बना ले जा रहा है आपने मानेवर काशीराम साब की बात करी वो कौन सी कलाओं की बात कर रहे हैं जिसे बहुजन समाज एक जुट हो पायागा जो आज तक नहीं हो पाया है साहब काशीराम हर व्यक्ति के हालचाल पूछते थे उसके पास जाते थे उसके घर खाना भी खा लेते थे कोई बड़ी बात नहीं है खाना खाते थे लेकिन उनके जो विचार थे जो महापूरसों की जो विचार धारा थी जो बावा सहब अंबेडकर की विचार धारा कांसे राम ने किया क्योंको उनके अंदर समाज की टीज थी एक दर्द था उनके मन में कि मेरा समाज इतना गया गुजरा है पिछड़ा है आके इसकी वज़य क्या है उन्होंने वो वज़य तलासी और जो राजनेतिक शक्ति हमें प्राप्त हुई है बाबा साथ मिड़ करने जो हमें सम्विधान दिया है उसमें जो हमें अदिकार दिये हैं मिले हैं उसके द्वारा वो पूरे नहीं हो रहे थे उसको पूरा करने के लिए भी एक राजनेतिक शक्ति का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था जो साब कांसी राम ने जन जन तक जाके साइगल चला चला के पैदल घूम घूम के और लोगों का दिल जीता और एक बहुत बढ़ी शक्ति बनाई उन्होंने आप थे हमारे साथ सुधिर भाशकर जी जन्होंने बताया कि बहुजोन मुवमेंट को बढ़ाने के लिए बहुजोन मुवमेंट को एक जुट करने के लिए बहुत सारे चोटे-चोटे कारे करने पड़ेंगे जाती करण को हटाना पड़ेगा सब समाज की स्थापना करनी बिल्कुल भी दवाना ना भूले ताकि सबी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले